Hello everyone, welcome to Kauser classes. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NIOS के न्यू नोटिफिकेशन के बारे में, और ये वीडियो ज़रूर देखनी है आपको क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाली हूँ। ऐसे बच्चे जो कि अभी अक्टूबर नवंबर में जिन्होंने एग्ज़ाम दिए हैं या जिनके एग्ज़ाम अप्रैल 2022 में होने वाले हैं या फिर पहले कभी बच्चे जो है वो फेल हो गए थे NIOS में, वो सभी बच्चे इस वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अप्रैल 2022 में, अप्रैल मई में जो एग्ज़ाम आपके कराए जाएंगे, फ्रेश स्टूडेंट मतलब जो बच्चे अभी फर्स्ट टाइम जिन्होंने एडमिशन कराया है, एक बार भी पहले एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, या फिर ऐसे बच्चे जिन्होंने कि पहले कभी मान लीजिए 2020 में एग्ज़ाम दिए थे और 2021 में फिर उन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिए किसी भी कारण से, अब वो बच्चे फेल हैं एक दो सब्जेक्ट में, वो अगर एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो ऐसे दोनों ही स्टूडेंट, याद रहे फ्रेश लर्नर्स और दूसरे जो अनसक्सेसफुल लर्नर्स हैं वो स्टूडेंट यहाँ पर Exam Fees पे कर सकते हैं। First Jan to thirty first Jan, यानी कि जनवरी से इकतीस जनवरी तक आपकी जो है वो Exam Fees पे की जाएगी बिना लेट फीस के, ठीक है। बिना लेट फीस के आप इकतीस जनवरी तक अपनी Exam Fees पे कर सकते हैं। Then उसके बाद में आ जाते हैं हम ऐसे स्टूडेंट के बारे में जिन बच्चों ने रजिस्टर कराया था अक्टूबर नवंबर के लिए, यानी कि अभी जिनके एग्जाम दिसंबर में कराए गए थे। अगर मान लीजिए जैसे आपका रिजल्ट आएगा, अगर रिजल्ट आने में किसी भी बच्चे को कंपार्टमेंट आती है या एक दो सब्जेक्ट में या फिर मार्क्स से सेटिस्फेक्शन नहीं होता, दोबारा से एग्जाम देना चाहते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट उन वो आपकी जो Exam Fees है वो यहाँ पर पे कर सकते हैं। सोलह से इकतीस जनवरी यहाँ पर डेट दी गई है बिना लेट फीस के, क्योंकि जब रिजल्ट आएगा तो उसके बाद में ही आप जो है वो आपके Exam Fees पे कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपकी डेट ये रहेगी। चलिए उसके बाद में हम बात कर लेते हैं जितने भी लर्नर्स हैं, चाहे आप फ्रेश स्टूडेंट हैं, अनसक्सेसफुल लर्नर्स हैं या फिर अभी अक्टूबर नवंबर में जिनके एग्जाम कराए गए हैं उनमें से किसी बच्चे की कंपार्टमेंट आ जाती है, सभी बच्चों की फीस फर्स्ट फेब से टेन फेब तक आपकी जो लेट फीस लगनी स्टार्ट हो जाएगी हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, पर सब्जेक्ट लगेगी, याद रहे, तो काफ़ी फीस हो जाती है, इसलिए आप टाइम से पहले अपनी Exam Fees पे कर दीजिए। एंड इस तरीके की यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो पाए। चलिए उसके बाद में देख लेते हैं हम यहाँ पर अब दस फरवरी तक भी अपनी Exam Fees नहीं पे कर पाए तो फिर आपको ग्यारह से बीस फरवरी के बीच में टाइम मिलेगा और ये टाइम एकदम लास्ट होगा, उसके बाद में कोई डेट एक्सटेंड नहीं करी जाएगी। पंद्रह सौ रुपये लेट फीस देनी पड़ेगी एक स्टूडेंट को, सभी सब्जेक्ट की जो फीस आएगी प्लस पंद्रह सौ रुपये लेट फीस पे करनी पड़ेगी। तो टाइमली अपनी Exam Fees आप जमा कर दीजिए। अगर आपको फीस पे करनी नहीं आती तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा, इस नंबर पे आप अपनी Exam Fees हमसे पे करा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं NIOS में जिनके एग्जाम अप्रैल 2022 में होने वाले हैं, आप चाहते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको एग्जाम तक, रिजल्ट तक आपको पूरा गाइड किया जाए, तो आप यहाँ पर हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Counselling के लिए आप बात कर सकते हैं, जहाँ पर कि प्रॉपर तरीके से पूरा गाइड किया जाएगा रिजल्ट तक। तो चलिए इस तरीके की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you for watching.